Good morning all dear friends, if you are new to this channel then subscribe and press the bell icon. आज हम class 7 विज्ञान की पाठ्यपुस्तक से MCQ question लेकर आए हैं। अगर पिछले वीडियो को नहीं देखेंगे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, वहां से वीडियो को जाकर देखें, क्योंकि आपका एग्जाम बहुत ही करीब आ गया है और आपका एग्जाम 18 तारीख से शुरू हो रहा है। तो ये आपके एग्जाम से संबंधित ये सभी क्वेश्चन आपके साथ शेयर कर रहे हैं, तो वीडियो को अंत तक बने रहें। आइए फर्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। आपके पास है कि प्रकाश संश्लेषण के अंतिम उत्पाद हैं। आपके पास ऑप्शन नंबर ए, बी, सी और डी है। ये इसी तरह से चार ऑप्शन रहेगा बच्चों, और आपको सही आंसर चुनना है कि करेक्ट आंसर क्या होता है। तो बच्चों इसका करेक्ट आंसर आप चुन लिए होंगे, तो करेक्ट आंसर होगा option number A is right. यानी कहने का मतलब यह है प्रकाश संश्लेषण के अंतिम उत्पाद क्या क्या होते हैं, कार्बोहाइड्रेट और ऑक्सीजन होते हैं, इसी के द्वारा वो काम करते हैं। आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं प्यारे बच्चों, आपका क्वेश्चन आ गया है कि निम्नलिखित में कौन सा परजीवी है, लाइकन, कुस्कुट्टा, पिंचर प्लांट या राइजोबियम। ये चार ऑप्शन है बच्चों, सही ऑप्शन को चुने कि करेक्ट आंसर क्या होगा। तो करेक्ट आंसर होगा बच्चों आपका option number B is right. आप भी सही बच्चों, आंसर भी यही दिए होंगे। तो कुस्कुट्टा को क्या कहते हैं बच्चों, कुस्कुट्टा को कहते हैं अमरबेल। इस तरह से बच्चों आप जल्दी से याद रखें, क्योंकि एग्जाम में ऐसे ऐसे क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, यानी अमरबेल कुस्कुट्टा को कहा जाता है। आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं बच्चों, आपके पास क्वेश्चन भी आ गया है कि निम्नलिखित में से जीवों का कौन सा वर्ग सेप्रोटॉप्स से संबंधित है, यानी सेप्रोट्रॉप्स पे। तो कौन सा है, कवक होगा, शैवाल, लाइकन या ब्रायोफाइट। तो ये आपको सही आंसर चुनना है कि करेक्ट आंसर क्या होगा। तो बच्चों आप आंसर भी चुन लिए होंगे, करेक्ट आंसर जल्दी से बताएंगे कि आंसर क्या होगा। तो प्यारे बच्चों आपका आंसर करेक्ट आपका क्या होगा, कवक इज राइट आंसर। इसी तरह से बच्चों क्वेश्चन को ज़्यादा से ज़्यादा आप अभ्यास करें ताकि परीक्षा में किसी तरह की कोई आपकी परेशानी नहीं हो। आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं प्यारे बच्चों, आपके पास क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा सहजीवी युग्मों का युग्म है। आपको ये कह रहा है कौन सा सहजीवी जीवों का युग्म है, तो ये आपको बताना है। लाइकेन, राइजोबियम और एक फली, इनमें से कोई नहीं, या ऑप्शन नंबर डी दोनों ए और बी। अगर ए और बी अगर आपका सही है तो ऑप्शन नंबर डी को लगाएंगे या अन्यथा सी नंबर को लगाएंगे, यही आपको कहा जा रहा है। तो जल्दी से बताएं बच्चों आपका आंसर क्या होगा। तो बच्चों आपका करेक्ट आंसर होगा option number D is right, यानी सहजीवी का संबंध जीवों का युग्म से होता है, यानी ऑप्शन नंबर बी और ए से होता है। इसको अच्छी तरह से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं प्यारे बच्चों, आपका क्वेश्चन क्या कर रहा है, निम्नलिखित में कौन कीट भक्षी पौधा है। ये क्वेश्चन बच्चों आपसे पूछा जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए है पिचर प्लांट, बी में है इंडियन टेलीग्राम प्लांट, सी में है फोर ओ क्लॉक प्लांट, या ऑप्शन डी है कुस्कुट्टा। तो सही ऑप्शन बताएं बच्चों आपका आंसर क्या होगा। तो करेक्ट आंसर होगा option number A is right, pitcher plant is right answer होगा, क्योंकि पिचर प्लांट को ही कीटभक्षी पौधे के नाम से जाना जाता है, जिसे घटपर्णी के नाम से आप कहते हैं। चलते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। तो बच्चों यहाँ पर देख रहे हैं आपके पास इसे ही ऑप्शन दिखाई दे रहा है।
आपको मिलान करना है कि कौन कौन ऑप्शन कहाँ पर मिलेगा, आपको अच्छी तरह से देख के इसको मिलाना है। इस तरह भी आपको क्वेश्चन परीक्षा में देखने को मिल सकता है। तो इसका आंसर कैसे होगा बच्चों, आइए मिला के आपको बताते हैं। तो बच्चों ये देख रहे हैं, आपको मिला के आपको उत्तर बता रहे हैं ना, तो ए का ऑप्शन डी नंबर होगा, दो का आपका ए नंबर होगा, और परजीवी ये होता है, और मृतजीवी कवक है, और सहजीवन लाइकन होता है बच्चों। इसी तरह से याद रखेंगे, क्योंकि आगे मैं आपको क्वेश्चन बताए थे उसका आंसर यहाँ आपको बताएं। इसी तरह से बच्चों आप याद रखेंगे। ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ये जो देख रहे बच्चों, कीट भक्षी को पिच-, पिचर प्लांट के नाम से जानते हैं, सहजीवन को लाइकन के नाम से जानते हैं, और मृत जीवों को कवक के नाम से जानते हैं। ये परजीवी को कुस्कुटा के अमरबेल के नाम से जानते हैं, और विषमपोषी आदमी होता है, और ऑटोकस रखेंगे। बच्चों अगर ये वीडियो आपके लिए अच्छा रहा, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू जारी रखिए। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट क्लास में।